YouTube channel pariksha sahpathi में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु, जैसे कि आपको पता ही है बच्चों, हम KVS TGT SST और PGT की प्रिपरेशन कर रहे हैं। PGT की तैयारी चल रही है और आपको रेगुलर क्लासेस मिल रही है, रेगुलर आपको क्लासेस मिल रही है। चलिए आपके लिए कुछ लाइनें लिखी हुई हैं। जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते। हासिल उन्हें होती है सफलता, जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते। तो जो हो गया उसे सोचा नहीं करते और जो मिल गया उसे खोया नहीं करते। हासिल उन्हें होती है सफलता, जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते। जो आपके साथ हो चुका उसे आप सोचा मत कीजिए, सोचिए मत। जो आपके पास अब है, आपकी पढ़ाई चल रही है, आपने फॉर्म भरा हुआ है KVS की, तो इसकी प्रिपरेशन कीजिए। जहाँ आपका जो पहले आपने फॉर्म भरे थे उसमें सिलेक्शन नहीं हुआ, उसमें उन्हें मत सोचिए, उनके बारे में मत सोचिए। एट प्रेजेंट जो आपके पास है, आप स्टडी कर रहे हो, उस पर ध्यान रखिए, उस पर फोकस रखिए। आपको जो सफलता है वो अवश्य ही मिलेगी, हासिल आपको जो सफलता है वो ज़रूर होगी। वक्त और हालात पर आप रोइए नहीं कि पीछे हमने क्या किया, ये सब आपको सोचना नहीं है। जो अब आपको अपनी तैयारी करनी है और हासिल आपको क्या जो सफलता सफलता हासिल करनी है सफलता, तो वक्त और हालात पे आपको रोना नहीं है। पिछले जो पीछे जो हो चुका उस पर ध्यान नहीं देना, उसके बारे में सोचना नहीं है। जो प्रेजेंट में आप स्टडी कर रहे हो, सिर्फ इस स्टडी पे अपना फोकस रखिए और अपना जो टारगेट है KVS का, KVS में सिलेक्शन लेने का, सिर्फ उस पर आपको फोकस करना है। जो प्रेजेंट में आप तैयारी कर रहे हो उसी चीज़ पर क्या आपको फोकस करना है, तो आपको अवश्य ही सफलता मिलेगी। वक्त और हालात पर आपको रोना नहीं है। जो पीछे हो चुका उस जो सिलेक्शन किसी जो आपने फॉर्म भरे थे उन फॉर्म में सिलेक्शन आपको नहीं मिला, वो जॉब नहीं मिली, तो उन पर आपको, उन हालातों पर आपको रोना नहीं है। उस टाइम के लिए आपको रोना नहीं है। जो आपके पास अब है, फ़िलहाल है, उस पर आपको ध्यान देना है, फोकस करना है। चलिए नेक्स्ट पेज पर चले गए। अब हम नेक्स्ट पेज पर देखते हैं, नेक्स्ट पेज पर क्या दिया गया है। नेक्स्ट पेज पर है KVS TGT SST और PGT history की marathon. KVS TGT SST PGT history की MARATHON class होती है ये आपकी। चलिए नेक्स्ट पेज पर चले गए अब हम।
नेक्स्ट पेज पर दिया गया है क्लास। क्लास कौन सी है हमारी? है सिक्सटीन क्लास है, सोलहवीं क्लास है हमारी। पंद्रह जो पहले जो पंद्रह MARATHON क्लास हो चुकी है वो आपको वीडियो के जो प्लेलिस्ट होती है, जो आपकी जो आपका प्लेलिस्ट है वहाँ पर आपको कहाँ प्लेलिस्ट में आपको पंद्रह वीडियो मिल जाएगी, पंद्रह वीडियो मिल जाएगी जो पहले हो चुकी है। चलिए नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट पेज की ओर चले गए। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। अब हम फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? कलिंग। चलिए अब हमारा फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया। अब हम अपना पहला क्वेश्चन करेंगे। आज की जो MARATHON क्लास है इसका हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आ चुका है। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया गया? कलिंग नरेश खारवेल किस वंश से संबंधित था? कौन सा? जो कलिंग नरेश है, कलिंग नरेश कौन? जो खारवेल है, खारवेल का पूछा गया है। जो कलिंग नरेश हमारा खारवेल है वो कौन से वंश से संबंधित था? तो बताइए बच्चों, जो वंश वंश पूछा गया है, जो खारवेल था वो कौन से वंश से संबंधित था, कौन सा वंश से उसका संबंध था, कौन से वंश में वो जन्मा था, ये आपसे पूछा गया है कि उसका जो वंश था, किसका, जो कलिंग नरेश खारवेल है उसका वंश पूछा गया है। तो बताइए जो वंश था वो कौन सा था? खारवेल नरेश का जन्म कौन से वंश में हुआ था? ऑप्शन ए, ऑप्शन ए क्या है हमारा? Chedi, option B Kadamba, option C Haryanka, option D Kalinga. Option D क्या है हमारा? कलिंग। तो जो कलिंग नरेश खारवेल था वो कौन से वंश से संबंधित था, कौन से वंश से, कौन से वंश में जन्मा था? क्वेश्चन फर्स्ट का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए चेदी वंश। कौन से वंश में? चेदी वंश में जो जन्मा था वो कलिंग नरेश खारवेल था। जो खारवेल का जन्म हुआ था वो चेदी वंश में हुआ था। जो चेदी वंश बिलोंग करता है वो कौन से बिलोंग करता है, किससे? तो नरेश जो था, कौन सा, जो खारवेल नरेश था उसका जो जन्म हुआ था वो चेदी वंश में हुआ था। तो क्वेश्चन फर्स्ट का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है हमारा question number second. Question second में दिया गया है प्राचीन भारत में, प्राचीन भारत में देश की अर्थव्यवस्था में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला श्रेणी संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा से कथन सही है? तो आपको क्या, जो प्राचीन भारत में, कौन से जो प्राचीन भारत था, प्राचीन भारत में देश की अर्थव्यवस्था में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले श्रेणी संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित जो हमें कथन दिए गए इनमें से कौन सा कथन सही है? तो क्या जो कथन हमारा सही है वही क्या होगा, हमारा आंसर होगा। चलिए पहला कथन पढ़ते हैं अब हम। पहला कथन क्या है हमारा? प्रत्येक श्रेणी राज्य की एक केंद्रीय प्राधिकरण के साथ पंजीकृत होती थी और प्रशासनिक स्तर पर राजा उनका प्रमुख होता था। दूसरा कथन है, श्रेणी ही वेतन काम करने के नियमों, मानकों और कीमतों को सुनिश्चित करती थी। आगे देखते हैं आगे कौन सा कथन दिया गया है। तीसरा कथन है अब हमारा, श्रेणी का अपने सदस्यों पर न्यायिक अधिकार होता था। निम्नलिखित कूटों के आधार पर सही उत्तर चुनिए। तो हमें जो कूट दिए गए हैं, जो कथन दिए गए हैं, उनमें से कौन कौन सा कथन हमारा सही है? तो चलिए देखते हैं कौन कौन सा जो कथन है हमारा सही है। क्वेश्चन सेकंड में हमें तीन कथन दिए गए हैं, तो इसमें से जो पहला जो कथन था हमारा, प्रत्येक श्रेणी राज्य की एक केंद्रीय प्राधिकरण के साथ पंजीकृत होती थी और प्रशासनिक स्तर पर राजा उनका प्रमुख होता था। तो यह कथन क्या है हमारा गलत। दूसरा कथन है, श्रेणी ही वेतन काम करने के नियमों, मानकों और कीमतों को सुनिश्चित करती थी। तो ये कथन हमारा सही है। दूसरा कथन क्या है हमारा सही है। चलिए अब हम तीसरा कथन देखते हैं। तीसरा कथन देखेंगे, तीसरे जो स्टेटमेंट है उसे देखेंगे। तीसरा कथन दिया गया हमारा, श्रेणी का अपने सदस्यों पर न्यायिक अधिकार होता था। ये कथन भी क्या है हमारा सही। तो हमारा दूसरा और जो तीसरा कथन है ये दोनों के दोनों क्या है सही। तो ये देखते हैं कौन से ऑप्शन में दोनों कथन दिए गए हैं। पहले ऑप्शन में नहीं दिया गया, दूसरे ऑप्शन में केवल तीसरा ये भी नहीं है। तो तीसरा जो सी ऑप्शन है हमारा इसमें दिया गया केवल दो और तीन। तो दोनों के जो दूसरा और जो तीसरी स्टेटमेंट थी दोनों कथन क्या थे हमारे सही थे। तो ये क्या है हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट तो क्वेश्चन सेकंड का ऑप्शन सी क्या है हमारा राइट आंसर है। दूसरा और जो तीसरा कथन है ये हमारा सही है।
चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर फोर। अब हमारा दिया गया है क्वेश्चन फोर। क्वेश्चन फोर में क्या दिया गया है? क्वेश्चन थर्ड है। अब हमारा हमने दो क्वेश्चन कर लिए, तो ये तीसरा क्वेश्चन है हमारा। तीसरे क्वेश्चन में दिया गया है लाल चेर के नाम से, लाल चेर के नाम से, लाल चेर के नाम से प्रसिद्ध वह चेर शासक कौन था जिसने कनगी पत्नी के मंदिर का निर्माण कराया था? तो क्वेश्चन में क्या दिया गया है? तीसरे क्वेश्चन में दिया गया है लाल चेर के नाम से प्रसिद्ध वह चेर शासक कौन सा, जो चेर शासक था वह कौन था जिसने जिसने कनगी पत्नी के मंदिर का निर्माण किया था? तो कौन सा जो कनगी पत्नी पत्नी थी उसका निर्माण मंदिर था जो वो उसका निर्माण किसने करवाया था? वो है चेर शासक पूछा गया है जो लाल चेर के नाम से प्रसिद्ध था, तो वह शासक कौन था जिसने, जिसका जो नाम जो फेमस था, जो लाल चेर के नाम से प्रसिद्ध था। एक तो ये क्वेश्चन है। और जिसने क्या करवाया था, जो कनगी जो पत्नी थी उसका जो मंदिर था उसका निर्माण करवाया था। तो चलिए ऑप्शन देखेंगे अब हम। Option A Elara, option B Karikal, option C Senguttuvan, option D Nedunjeral Adithan. तो वो शासक कौन था भाई जो लाल चा, लाल चेर के नाम से प्रसिद्ध था? कौन से नाम से? लाल चेर के नाम से प्रसिद्ध था। वो चेर शासक पूछा गया है वो कौन था और जिसने मंदिर का निर्माण करवाया था? कौन से मंदिर का? कनगी के जो मंदिर था उसका निर्माण कराया था। तो क्वेश्चन जो थर्ड है हमारा, इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। कौन सा शासक था वो? कौन शासक था? सेन गुठवन। सेन गुटवन वो शासक था जो लाल चेर के नाम से प्रसिद्ध था। कौन से नाम से प्रसिद्ध था भाई बच्चों? लाल चेर के नाम से प्रसिद्ध था। और जिसने क्या बनवाया था? कनगी का मंदिर भी बनवाया था, मंदिर का निर्माण कराया था। तो क्वेश्चन थर्ड का ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number four. Question number four दिया गया है। क्वेश्चन फोर में क्या दिया गया है? तमिल का गौरव ग्रंथ जीवक चिंतामणि किससे संबंधित है?
क्वेश्चन फोर दिया गया हमारा जो तमिल का तमिल का गौरव ग्रंथ जीवक चिंतामणि किससे संबंधित है? तो बताइए जो तमिल का जो गौरव ग्रंथ, कौन सा ग्रंथ जो तमिल में, जो तमिल का है, कौन सा ग्रंथ पूछा गया जो इसमें गौरव ग्रंथ है तमिल का, जीवक चिंतामणि। जीवक गौरव ग्रंथ कौन सा है? जीवक चिंतामणि पूछा गया है वो किससे संबंधित है? तो बताइए जो जीवक चिंतामणि गौरव ग्रंथ है तमिल का, वो किससे संबंधित है, कौन से धर्म से वो संबंधित है? जो तमिल का गौरव ग्रंथ पूछा गया है इसमें जो जीवक चिंतामणि है, जीवक चिंतामणि वो किससे, कौन से धर्म से संबंधित है? Option A Jain, option B बौद्ध, ऑप्शन सी हिंदू, ऑप्शन डी ईसाई। तो कौन से धर्म से वो संबंधित है, वो धर्म पूछा गया है जो तमिल का गौरव ग्रंथ है जीवक चिंतामणि। तो इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन फोर का, जो राइट आंसर है ऑप्शन ए जैन। जैन से क्या है वो संबंधित है। जैन जो जैन धर्म है उससे कौन सा, जो तमिल का गौरव ग्रंथ है कौन सा, जीवक चिंतामणि। जो तमिल का गौरव ग्रंथ जीवक चिंतामणि जो है धर्म चिंतामणि जो है ये कौन से धर्म से, जैन धर्म से संबंधित है, जैन से संबंधित है। तो क्वेश्चन फोर का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन फाइव में दिया गया है तमिल भाषा के तमिल भाषा के शिल्पाधिकारम और मणिमेकलई नामक गौरव ग्रंथ किससे संबंधित है? क्वेश्चन फाइव में क्या दिया गया हमारा, जो तमिल कौन सी भाषा के पूछा गया, जो तमिल भाषा के शिल्पाधिकारम और मणिमेकलई नामक जो गौरव ग्रंथ है किससे संबंधित है? तो कौन कौन सा जो तमिल भाषा में लिखे गए हैं, कौन सा जो तमिल भाषा के है, कौन कौन सा जो शिल्पाधिकारम और मणिमेकलई जो ये ग्रंथ है बच्चों, ये आपके जो नाम है ग्रंथों के, ये नाम आपको अच्छे से करने हैं, नाम का आपको पता होना चाहिए, नाम आप भूलने नहीं चाहिए, तभी आपको पता रहेगा कि ये कौन से धर्म से संबंधित है। तो एक एक क्वेश्चन आपको बड़े प्यार से, बड़े ध्यान से करना है, बड़े ध्यान से फोकस करके आपको स्टडी करनी है, फोकस करके क्या स्टडी करनी है। तो तमिल भाषा के जो कौन कौन से पूछा गया इसमें जो गौरव ग्रंथ है शिल्पाधिकारम और मणि मेकलई, ये दो ग्रंथ दिए गए हैं। तो क्या पूछा गया है कौन से धर्म से संबंधित थे या किससे संबंधित थे? ऑप्शन ए जैन धर्म, ऑप्शन बी बौद्ध धर्म, ऑप्शन सी हिंदू धर्म, ऑप्शन डी ईसाई धर्म।
ईसाई धर्म। तो क्वेश्चन फिफ्थ का जो राइट आंसर होगा, क्वेश्चन फिफ्थ का राइट आंसर क्या हमारा? ऑप्शन बी, बौद्ध धर्म से। कौन से धर्म से संबंधित थे? बौद्ध धर्म से। तो बौद्ध धर्म से जो तमिल भाषा के कौन कौन से गौरव ग्रंथ संबंधित थे? शिल्पाधिकारम और मणिमेकलई, जो दोनों ग्रंथ है किसके? जो तमिल भाषा के ग्रंथ है शिल्पाधिकारम और मणिमेकलई, ये दोनों के दोनों बौद्ध धर्म से संबंधित थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ, छठा क्वेश्चन है ये हमारा। सिक्स्थ क्वेश्चन में दिया गया, निम्न में कौन संगम युगीन व्याकरण रचना सर्वाधिक महत्वपूर्ण रचना मानी गई है? क्वेश्चन सिक्स्थ में पूछा गया है, निम्न में कौन संगम युगीन व्याकरण रचना सर्वाधिक महत्वपूर्ण रचना मानी गई है? तो बताइए बच्चों, जो चार ऑप्शन दिए गए इनमें से कौन सी संगम युगीन जो व्याकरण रचना है जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण रचना मानी गई है? तो जो कौन सी जो सबसे महत्वपूर्ण रचना कौन सी मानी गई है? संगम युगीन व्याकरण रचना मानी गई है। सबसे ज़्यादा क्या है? महत्वपूर्ण रचना है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो रचना है वो कौन सी है? संगम युगीन व्याकरण। तो क्वेश्चन में से क्वेश्चन निकल के आ रहे हैं, आपको इनका ध्यान रखना है बच्चों, क्वेश्चन में से भी क्वेश्चन बन रहे हैं। तो इसमें क्या जो क्वेश्चन बन रहा है, क्वेश्चन ये भी तो बन रहा है आपका कि जो सबसे इम्पोर्टेंट जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण जो रचना है वो कौन सी थी? संगम युगीन व्याकरण रचना सबसे अधिक जो है महत्वपूर्ण रचना मानी गई है। तो इसमें चलिए ऑप्शन देखते हैं अब हम इसमें क्या दिया गया है। Option A Ettuthogai, option B Padakil Kenuki, option C Tolkappiyam, option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन सिक्स्थ का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी तोलकाप्पियम। तोलकाप्पियम क्या है इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन सिक्स्थ का ऑप्शन सी तोलकाप्पियम इसका राइट आंसर होगा। जो तोलकाप्पियम संगम युगीन जो व्याकरण रचना है ये सबसे इम्पोर्टेंट थी रचना मानी गई है। तो कौन सी रचना है वो जो सबसे इम्पोर्टेंट रचना मानी गई है? तोलकाप्पियम। तोलकाप्पियम जो रचना है वो सबसे इम्पोर्टेंट रचना मानी गई है। कौन सी? संगम युगीन व्याकरण रचना। तो वो कौन सी रचना है? तोलकाप्पियम संगम युगीन व्याकरण रचना। तो क्वेश्चन सिक्स का ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन सेवन में दिया गया निम्नलिखित राजवंशों में किसका उल्लेख संगम साहित्य में नहीं हुआ है? क्वेश्चन सेवन में पूछा गया है, जो चार ऑप्शन दिए गए इनमें से कौन सा राजवंशों में किसका उल्लेख संगम साहित्य में नहीं हुआ है? तो कौन सा संगम में, कौन सा कहाँ पर उल्लेख नहीं हुआ है? तो जो संगम साहित्य है उसमें उल्लेख नहीं हुआ था। तो संगम साहित्य में किसका उल्लेख नहीं हुआ था? वो कौन सा राजवंश थे, कौन से राजवंश? तो पूछा गया है इसमें वो राजवंश पूछा गया है जिसका उल्लेख कहीं में नहीं हुआ था, संगम साहित्य में नहीं हुआ था। तो संगम साहित्य में क्वेश्चन पे फोकस रखे जिसका नहीं हुआ था, इसमें पूछा गया है जिसका उल्लेख संगम साहित्य में नहीं हुआ है वो बताना है, जिसका हुआ है वो नहीं, जिसका हुआ नहीं है उल्लेख नहीं किया गया, तो उसका ऑप्शन ए, ऑप्शन ए क्या हमारा Kadamba, option B Chera, option C Chola, option D Pandya. तो कौन सा राजवंश था वो जिसका भाई उल्लेख संगम साहित्य में नहीं हुआ है? तो जो जिसका उल्लेख नहीं हुआ है वो कदम्ब, जो कदम्ब राजवंशों का उल्लेख, कदम्ब जो राजवंश था, कदम्ब राजवंशों का उल्लेख संगम साहित्य में नहीं हुआ है। कौन से राजवंशों का जो कदम्ब राजवंश थे उनका जो उल्लेख था वो संगम साहित्य में नहीं हुआ है। तो क्वेश्चन सेवन का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन सेवन का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Question number eight. Question eight में दिया गया है संगम युग में उरेयूर किस लिए विख्यात था? क्वेश्चन एट में क्या दिया गया है? जो संगम, संगम युग में उरेयूर किस लिए विख्यात था? तो बताइए जो संगम युग में, कौन से युग में पूछा गया? संगम युग में उरेयूर किस लिए विख्यात था? तो बताइए जो उरेयूर था वो किस लिए विख्यात था? ऑप्शन ए मसालों के व्यापार का महत्वपूर्ण केंद्र, ऑप्शन बी कपास के व्यापार का महत्वपूर्ण केंद्र, ऑप्शन सी विदेशी व्यापार का महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र, ऑप्शन डी आंतरिक व्यापार का महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र। तो बताइए किस लिए विख्यात था जो उरेयूर है वो संगम, संगम युग में किस लिए विख्यात था? तो क्वेश्चन एट का जो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी कपास के व्यापार का महत्वपूर्ण केंद्र। किसके लिए विख्यात था? किसके लिए विख्यात था उरेयूर? कपास के व्यापार का जो महत्वपूर्ण केंद्र था वो क्या था? संगम युग में उरेयूर इसलिए विख्यात था, कपास के व्यापार का महत्वपूर्ण केंद्र था। तो क्वेश्चन एट का ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे अब हम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नाइन है हमारा, तोल तोलकिप्यम ग्रंथ संबंधित है। क्वेश्चन नाइन में क्या दिया गया? तोलकिप्यम ग्रंथ संबंधित है। कौन सा ग्रंथ पूछा गया इसमें? तोल किप्यम जो ग्रंथ है वो संबंधित है। किससे संबंधित है? ऑप्शन ए प्रशासन से, ऑप्शन बी विधि से, ऑप्शन सी व्याकरण और काव्य से, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी से। तो बताइए जो ग्रंथ था कौन सा, जो तोलकिप्यम जो ग्रंथ है वो किससे संबंधित है? जो क्वेश्चन नाइन है हमारा, इसका जो राइट आंसर होगा, जो तोलकिप्यम जो ग्रंथ है वो संबंधित किससे है? व्याकरण और काव्य से। तोलकिप्यम ग्रंथ संबंधित है व्याकरण और काव्य से। तो क्वेश्चन नाइन का क्वेश्चन नाइन का ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है। व्याकरण और काव्य से जो ग्रंथ संबंधित है वो कौन सा ग्रंथ संबंधित है? तोलकिप्यम ग्रंथ संबंधित है। क्वेश्चन नाइन का ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Question number ten. Question ten दिया गया अब हमारा, धार्मिक कविताओं का संकलन कुरल किस भाषा में है? क्वेश्चन टेन में पूछा गया है धार्मिक कविताओं का संकलन कुरल किस भाषा में है? तो बताइए जो धार्मिक कविता है, जो धार्मिक कविताओं का जो संकलन है वो कुरल किस भाषा में है? तो जो कुरल है वो किस भाषा में है? कुरल क्या है? एक धार्मिक कविताओं का संकलन है वो, उसकी जो भाषा है वो पूछी गई है कि कौन सी भाषा में है। Option A Greek, option B Tamil, option C Telugu, option D Pali. तो कौन सी भाषा में संकलन है? जो धार्मिक कविताओं का संकलन जो कुरल है वो कौन सी भाषा में संकलन है, कौन सी भाषा में है? तो क्वेश्चन जो टेन है इसका जो राइट आंसर होगा तमिल। कौन सी भाषा में? तमिल भाषा में है। क्वेश्चन टेन का ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर है। जो धार्मिक कविताओं का जो संकलन जो कुरल है वो तमिल भाषा में है। तो क्वेश्चन टेन का ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन टेन का ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number eleven. Question eleven दिया गया हमारा। क्वेश्चन इलेवन में क्या है? किस संगम युगीन राज्य के संरक्षण में तीन संगमों का आयोजन किया गया? क्वेश्चन इलेवन में पूछा गया है किस संगम युगीन किस संगम युगीन राज्य के संरक्षण में तीन संगमों का आयोजन किया गया?
तो बताइए जो किस, कौन सा जो पूछा गया क्वेश्चन इलेवन में पूछा गया किस संगम युगीन, जो संगम युगीन राज्य के जो संरक्षण में पूछा गया तीन संगमों का आयोजन किया गया। तो बताइए किसके संरक्षण में तीन संगमों का आयोजन किया गया था? Option A Chera, option B Chola, option C Pandya, option D Pallava. तो बताइए किसके संगम युगीन राज्य के संरक्षण में कौन था जिसके संग, संगम युगीन राज्य के संरक्षण में तीन संगमों का आयोजन किया गया? तो क्वेश्चन इलेवन का ऑप्शन सी पांड्य क्या है इसका राइट आंसर है। पांड्य संगम युगीन राज्य के संरक्षण में तीन संगमों का आयोजन किया गया। कितने? तीन संगमों का जो आयोजन किया गया था वो किसके? जो पांड्य संगम युगीन राज्य के संरक्षण में तीन संगमों का आयोजन किया गया। तो क्वेश्चन इलेवन का ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन ट्वेल्व में दिया गया किसने उल्लेख किया है कि नंदों ने अपना कोष गंगा की धारा में छिपा रखा था? क्वेश्चन ट्वेल्व में दिया गया है किसने उल्लेख किया है कि नंदों ने अपना कोष गंगा की धारा में छिपा रखा था? तो किसने उल्लेख किया है? जिसने उल्लेख किया है वो पूछा गया कि किसने ये उल्लेख किया है कि जो नंदों ने, नंदों ने किसने, जो नंद थे, नंदों ने जो अपना कोष था वो गंगा की धारा में छिपा रखा। किसकी धारा में? जो गंगा की धारा में नंदों ने क्या छिपाया था? अपना कोष छिपा रखा था। तो ये किसने उल्लेख किया है आपसे पूछा गया। ऑप्शन ए, ऑप्शन ए में दिया गया Mamullar, option B Tolkappiyar, option C Thiruvalluvar, option D Nakkeerar. तो किसने उल्लेख किया था? क्वेश्चन ट्वेल्व। तो किसने उल्लेख किया था ये? मामूल नार ने। मामूल नार ने, जो मामूल नार है उसने क्या उल्लेख किया था? मामूल नार ने उल्लेख किया था जो नंद है, जो नंद थे उन्होंने अपना जो कोष था वो गंगा की जो धारा थी, गंगा की जो धारा थी उसमें छिपा रखा था। गंगा की धारा में क्या नंदों ने अपना कोष जो था वो गंगा की धारा में छिपाया था, ये उल्लेख किया है किसने? मामूल नार ने उल्लेख किया था। क्वेश्चन ट्वेल्व का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन ट्वेल्व का ऑप्शन ए क्या है हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन थर्टीन में सुमेलित कीजिए, सुमेलित कीजिए। तो इसमें राज्य है और सूची फर्स्ट में क्या दिया गया? राज्य, और सूची सेकंड में राजकीय जो चिन्ह होते हैं वो दिया गया है। तो राज्य कौन कौन सा दिया गया है? चेर, चोल, पांड्य, और जो राजकीय चिन्ह है इनका धनुष, बाघ, मछली, ये हमारे क्या है राजकीय चिन्ह दिए गए हैं। चलिए अब कूट देखते हैं। कूट में क्या है ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन में क्या क्या दिया गया है हमारा?
क्वेश्चन थर्टीन में हमारा ये दिया गया है, चलिए देखते हैं अब क्वेश्चन। तो इसमें दिया गया है सुमेलित कीजिए, सुमेलित कीजिए। सूची फर्स्ट हमारी राज्य है और सूची सेकंड राजकीय चिन्ह है। राज्य में चेर दिया गया, चोल और पांड्य, और रा, जो राजकीय चिन्ह है हमारे इसमें धनुष, बाघ और मछली। तो चेर जो राज्य है उसका जो राजकीय चिन्ह था वो क्या था? धनुष था। और जो चोल है उसका जो राजकीय चिन्ह था वो बाघ था। ऑप्शन सी में जो जो है हमारे सी में क्या दिया गया है? पांड्या। जो पांड्या है इसका जो राजकीय चिन्ह था, पांड्या राज्य का राजकीय चिन्ह मछली था। तो इसका क्या बनता है? वन टू थ्री। चलिए देखते हैं कौन से कूट में कौन सा जो ऑप्शन है हमारा वन टू थ्री दिया गया है। क्वेश्चन थर्टीन था ये हमारा क्वेश्चन थर्टीन, तो ऑप्शन ए में हमें वन टू थ्री दिया गया है। ऑप्शन ए में क्या दिया गया? वन टू थ्री दिया गया है। तो क्वेश्चन थर्टीन का option A one two three इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले गए। अगला क्वेश्चन देखेंगे अब हम। अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्वेश्चन फोर्टीन है। अब हमारा क्वेश्चन फोर्टीन में देखते हैं। क्वेश्चन फोर्टीन में लिखा है सुमेलित कीजिए। इसमें क्या है? ये भी सुमेलित करना है, यानी ये भी मैच वाला क्वेश्चन है, सुमेलित करना है। और सूची फर्स्ट, दो सूची दी गई है इसमें, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड। तो सूची क्या है? जो सूची फर्स्ट है, सूची फर्स्ट में क्या दिया गया? पुस्तक दिया गया, और सूची सेकंड में लेखक दिया गया है। तो सूची फर्स्ट हमारी पुस्तक है और सूची सेकंड में जो लेखक है वो दिया गया है। तो कौन सी पुस्तक किस लेखक ने लिखी है, हमें मैच करना है। चलिए जो पहला ए में क्या दिया गया? तोल किप्पियम। जो तोल किप्पियम है ये किस लेखक ने लिखी है? तो तोल किप्पियर ने, तोल किप्पियर जो लेखक है उसी ने लिखी है। फिर दूसरा देखते हैं, दूसरी पुस्तक है हमारी शिल्पाधिकारम। शिल्पाधिकारम तो जो ये पुस्तक है ये कौन से लेखक ने लिखी है? ये लेखक ने लिखी है इलांगो आडिगल। कौन सा लेखक था? इलांगो आडिगल ने ये पुस्तक लिखी है। चलिए जो हमारी कौन सी जो पुस्तक थी शिल्पाधिकारम जो पुस्तक है वो किसने लिखी थी? जो लेखक था इलांगो आडिगल ने ये पुस्तक लिखी थी। इलांगो आडिगल ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? शिल्पाधिकारम। चलिए सी में दिया गया हमारा मणि मेकलाई। मणि मेकलाई जो पुस्तक है वो किसने लिखी थी? शीतले सतनार ने। शीतले सतनार ने जो पुस्तक लिखी थी वो कौन सी लिखी थी? मणि मेकलाई जो पुस्तक है वो शीतले सतनार ने लिखी थी। डी पे हमारी है जीवक चिंतामणि।
पुस्तक कौन सी है डी पे? डी पे जो पुस्तक दी गई है हमारी नेक्स्ट पुस्तक थी जो ये जो बुक है, ये जीवक चिंतामणि जो पुस्तक है, जीवक चिंतामणि पुस्तक लिखी थी तिरुत तिरुत के देवर, तिरुत का देवर। तो जो जीवक चिंतामणि जो बुक लिखी गई है, जो किताब लिखी गई है, वो किसके द्वारा लिखी गई है? जो इसका लेखक है वो है तिरुत के देवर। तो क्वेश्चन का इसका क्या बनेगा हमारा वन टू थ्री फोर। तो चलिए देखते हैं कौन से ऑप्शन में हमें वन टू थ्री फोर दिया गया है। क्वेश्चन फोर्टीन का ऑप्शन ए में हमें वन टू थ्री फोर दिया गया है। तो क्वेश्चन फोर्टीन का ऑप्शन ए क्या हमारा राइट आंसर होगा? वन टू थ्री फोर क्या इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number fifteen. Next question है हमारा सुमेलित। क्वेश्चन फिफ्टीन में दिया गया सुमेलित कीजिए। तो भाई देखते हैं सुमेलित करना है क्वेश्चन फिफ्टीन में। सूची फर्स्ट क्षेत्र दिया गया और सूची सेकंड अर्थ। तो क्षेत्र में देखते हैं हम, क्षेत्र में क्या क्या दिया गया? कुरुंजी, पालई, मुल्लई, मृदम। और अर्थ में क्या दिया गया? पहाड़ी, मरुभूमि, निर्जन स्थल, जंगल और कृषि भूमि। और नीचे क्या है? नेउल और तटीय क्षेत्र दिया गया है। चलिए इसमें देखते हैं जो सुमेलित करना है, सुमेलित हमें सूची फर्स्ट क्षेत्र और सूची सेकंड अर्थ करना है। तो इसमें क्या बनता है? कुरुंजी, कुरुंजी जो हमारी है पहाड़ी और पालई क्या होगी? मरुभूमि, निर्जन स्थल। ऑप्शन ये सी में दिया गया मुल्लाई जंगल और मरुदम कृषि भूमि। चलिए इसका क्या वन टू थ्री फोर ही बन रहा है हमारा। नेक्स्ट पे देखते हैं आगे एक और दिया गया है ना हमारा, ई पे दिया गया है ई। नेउल क्या है? तटीय क्षेत्र, नेउ तटीय क्षेत्र। तो देखते हैं कौन से ऑप्शन में हमारा वन टू थ्री फोर दिया गया। ऑप्शन ए में हमारा वन टू थ्री फोर दिया गया है। तो यही क्या होगा हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन फिफ्टीन का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन फिफ्टीन का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, अपने अगले क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। क्वेश्चन सिक्सटीन हमारा दिया गया है। क्वेश्चन सिक्सटीन में सुमेलित सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दिया गया है।
क्वेश्चन सिक्सटीन करते हैं। अब हम क्वेश्चन सिक्सटीन में क्या है, सूची फर्स्ट सुमेलित कीजिए दिया गया है। इसमें भी क्या सूची फर्स्ट दी गई है और सूची सेकंड। तो सूची फर्स्ट में संगम दिया गया और सूची सेकंड में अध्यक्ष हमें दिया गया है। तो चलिए पहला जो प्रथम संगम, प्रथम संगम है उसका जो अध्यक्ष पूछा गया है, प्रथम संगम अगस्त से अगस्त शय और द्वितीय संगम अगस्त एवं तोलकाप्यर और जो तृतीय संगम था नक्की र, नक्कीरर नक्की रर। तो इसका क्या बनता है, इसका भी वन टू थ्री हमारा बनेगा। क्वेश्चन सिक्सटीन का वन टू थ्री बनता है। चलिए देखते हैं कौन से ऑप्शन में हमें वन टू थ्री दिया गया है। चलिए इसका भी ऑप्शन ए वन टू थ्री हमें दिया गया है। ऑप्शन ए में क्या है, वन टू थ्री दिया गया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए वन टू थ्री इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। क्वेश्चन सेवनटीन हमारा दिया गया है। क्वेश्चन सेवनटीन हमारा दिया गया है। क्वेश्चन सेवनटीन में देखते हैं क्या दिया गया है। क्वेश्चन सेवनटीन में दिया गया कपाटपुरम या अलवे में संपन्न द्वितीय संगम का एकमात्र शेष ग्रंथ कौन सा है। क्वेश्चन सेवनटीन में क्या पूछा गया, क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है हमारा सत्रहवा प्रश्न पूछा गया, सत्रहवा प्रश्न है ये हमारा कपाटपुरम या अलवे में संपन्न द्वितीय संगम का एकमात्र शेष ग्रंथ कौन सा है। तो बताइए जो कपाटपुरम या अलवे में जो संपन्न जो द्वितीय संगम है उसका जो एकमात्र शेष ग्रंथ पूछा गया, एकमात्र क्या जो शेष ग्रंथ है वो कौन सा है। तो बताइए शेष ग्रंथ हमारा एकमात्र जो शेष ग्रंथ है वो कौन सा है। Option A Tolkappiyam, option B Ittutgoi, option C Pattuppahhu, option D पदी, ऑप्शन डी क्या है हमारा पदी ने किल्लू नक्कू, पदीने किल्लिक नेक्कू। इसका जो क्वेश्चन सेवनटीन में हमसे जो क्वेश्चन पूछा गया है, जो प्रश्न है इसमें पूछा गया कपाटपुरम, कपाटपुरम या अलवे में जो संपन्न द्वितीय जो संगम का जो एकमात्र शेष ग्रंथ पूछा गया है कि वो शेष ग्रंथ कौन सा है। तो शेष ग्रंथ जो है हमारा वो एकमात्र शेष ग्रंथ है तोलकाप्यम, तोलकाप्यम। तो क्वेश्चन सेवनटीन का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन सेवनटीन का ऑप्शन ए तोलकाप्यम इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन सेवनटीन का ऑप्शन ए तोलकाप्यम इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर एटीन।
क्वेश्चन एटीन दिया गया, किस ऋषि के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने दक्षिण भारत का आर्यकरण किया, उन्हें आर्य बनाया। क्वेश्चन एटीन में दिया गया, किस ऋषि के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने दक्षिण भारत का आर्यकरण किया, क्या किया? आर्यकरण किया और उन्हें क्या? आर्य बनाया। तो कौन सा ऋषि था, कौन से ऋषि के बारे में ये बात कही गई है कि उन्हें दक्षिण भारत का आर्यकरण किया, कि उन्होंने क्या किया था, जो दक्षिण भारत है उसका आर्यकरण किया और उन्हें क्या बनाया? आर्य बनाया। तो कौन से ऋषि के बारे में कहा जाता है या किस ऋषि के बारे में बात चल रही है कि जिन्होंने दक्षिण भारत का आर्यकरण किया था और उन्हें क्या बनाया था? आर्य बनाया। ऑप्शन ए है हमारा Vishwamitra, option A Vishwamitra, option B Agastya, option C Vashishtha, option D Sambhar. Option D क्या है हमारा? सांभर। तो जो क्वेश्चन एट्टीन है हमारा, इसका जो राइट आंसर होगा अगस्त्य। कौन सा ऋषि था वो? अगस्त्य ऋषि के बारे में कहा जाता है। ये बात होती है कि जिन्होंने जो दक्षिण भारत का आर्यकरण किया था, क्या किया था? अगस्त्य जो ऋषि थे, इन्होंने दक्षिण भारत का आर्यकरण किया था और उन्हें क्या बनाया था? आर्य बनाया था। तो कौन सा ऋषि था वो? अगस्त्य ऋषि के बारे में ये कहा जाता है। अगस्त्य वे ऋषि थे जिन्होंने दक्षिण भारत का आर्यकरण किया और उन्हें आर्य बनाया। तो क्वेश्चन एटीन का ऑप्शन बी अगस्त्य से क्या इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया गया? क्वेश्चन नंबर एटीन, क्वेश्चन एटीन है। अब हमारा क्वेश्चन एटीन में दिया गया है, स्ट्रैबो के अनुसार संगम युग के किस वंश के शासक ने रोमन सम्राट अगस्ट रोमन सम्राट अगस्टस के दरबार में बीस ईस्वी पूर्व के लगभग अपना एक दूत भेजा? क्वेश्चन नाइनटीन में दिया गया स्ट्रैबो, स्ट्रेबो के अनुसार संगम युग के किस वंश, ये पूछा गया कि कौन से वंश की बात चल रही है जिसने शासक, किस वंश का जो शासक था ने रोमन, रोमन सम्राट अगस्टस के दरबार में बीस ईस्वी पूर्व के लगभग अपना एक दूत भेजा। तो कौन सा वंश का शासक ने भेजा था? ऑप्शन ए हमारा है पांड्य नरेश ने, ऑप्शन बी चोल नरेश ने, ऑप्शन सी चेर नरेश ने, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नाइनटीन का जो पांड्य नरेश, कौन थे वे? पांड्य नरेश ने अपना शासक, पांड्य जो नरेश थे उस वंश के पांड्य नरेश ने ये भेजा था, पांड्य नरेश ने। तो क्वेश्चन नाइनटीन का ऑप्शन ए, क्वेश्चन नाइनटीन का ऑप्शन ए क्या हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन नाइनटीन का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे अब हम।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। क्वेश्चन ट्वेंटी हमारा दिया गया है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन ट्वेंटी में क्या दिया गया है। क्वेश्चन ट्वेंटी है, तिरुवल्लुवर की रचना कुरल या मुप्पाल को कहा जाता है। क्वेश्चन ट्वेंटी में पूछा गया तिरुवल्लुवर की रचना कुरल या मुप्पा या मुप्पाल को कहा जाता है। तो बताइए जो तिरुवल्लुवर की रचना कौन सी, जो तिरुवल्लुवर की रचना है कौन कौन सी, कुरल या मुप्पाल को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है जो रचना है किसकी, जो तिरुवल्लुवर है उसकी जो रचना है कौन कौन सी, कुरल या मुप्पाल, दो रचना है किसकी है ये? तिरुवल्लुवर की जो रचना है कुरल या मुप्पाल को कहा जाता है। तो बताइए क्या कहा जाता है, पूछा गया है। ऑप्शन ए तमिल भूमि का बाइबल, तमिल भूमि का बाइबिल। ऑप्शन बी तमिल भूमि का महान व्याकरण ग्रंथ। ऑप्शन सी तमिल भूमि का महान नाट्य ग्रंथ। ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन जो ट्वेंटी है इसमें पूछा गया था दो रचना हमारी दी गई है, दो रचना दी गई है। तिरुवल्लुवर की जो रचना है किसकी रचना है, ये दोनों की दोनों रचना है जो तिरुवल्लुवर की रचना दी गई है। कुरल या मुप्पाल को पूछा गया है कि क्या कहा जाता है, तो इसका जो राइट आंसर होगा क्या कहा जाता है, तमिल भूमि का बाइबिल कहा जाता है। किसका? तमिल भूमि का बाइबिल किसे कहा जाता है? जो तिरुवल्लुवर की जो रचना है कुरल या मुप्पाल को कहा जाता है। क्वेश्चन जो ट्वेंटी है इसका ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा, तमिल भूमि का बाइबल, बाइबिल, तमिल भूमि का बाइबिल कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ चुका है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन हमारा दिया गया है। क्वेश्चन ट्वेंटी वन में पूछा गया तमिल काव्य का इलियड कहा जाता है। क्वेश्चन ट्वेंटी वन में क्या दिया गया है? क्वेश्चन जो ट्वेंटी वन है इसमें दिया गया तमिल काव्य का इलियड कहा जाता है। कौन सा जो तमिल काव्य हो जाए, तमिल जो काव्य है उसका जो इलियड कहा जाता है, जो तमिल काव्य का इलियड है उसे क्या कहा जाता है ये पूछा गया है। तो किसे जो तमिल काव्य का जो इलियड है उसे पूछा गया है का कहा जाता है कि क्या कहा जाता है। ऑप्शन ए, ऑप्शन ए क्या है हमारा? तोलकप्पियम।
Option B Kural, option C Silappatikaram, option D Manimekalai. Manimekalai. तो बताइए जो तमिल काव्य का इलियड है उसे क्या कहा जाता है पूछा गया है। तो बताइए क्या कहा जाता है, जो तमिल काव्य का जो इलियड है उसे क्या कहा जाता है पूछा गया है। तो उसे क्या कहा जाता है? शिल्पा, शिल्पधिकारम, शिल, शिल्पधिकारम। तो तमिल काव्य के इलियड को क्या कहा जाता है? शिल्पधिकारम। शिल्पधिकारम जो कहा जाता है वो किसे कहा जाता है? तमिल काव्य का जो इलियड है उसे शिल्पधिकारम कहा जाता है। तो क्वेश्चन 21 का ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन 21 का ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 22, बाईसवां क्वेश्चन है ये हमारा बाईसवां क्वेश्चन है। क्वेश्चन 22 में क्या देखें, तमिल काव्य का ओडिसी कहा जाता है। क्वेश्चन 22 में पूछा गया तमिल काव्य का ओडिसी कहा जाता है। जो तमिल काव्य का जो ओडिसी है उसे कहा जाता है। पहले जो अभी हमने क्वेश्चन देखा उसमें क्या पूछा, तमिल काव्य का इलियड, तमिल जो काव्य था उसका इलियड पूछा गया था, इलियड। और जो अब क्वेश्चन में पूछा गया वो क्या, ओडिसी, ओडिसी। तो दोनों क्वेश्चन का आपको ध्यान रखना है, बहुत अच्छे से क्वेश्चन का आंसर लगाना है, बहुत अच्छे से आपको क्वेश्चन करना है। एक में तमिल काव्य का इलियड पूछा गया है और दूसरे में क्या पूछा गया है, क्वेश्चन जो 22 है इसमें पूछा गया तमिल काव्य का ओडिसी। तो एक में इलियड पूछा गया और दूसरे में ओडिसी पूछा गया है। तो बताइए जो इलियड था उसे क्या कहा जाता है, शिल्प पदीकरण कहा जाता था। क्वेश्चन जो 21 था उसका जो आंसर था उसमें शिल्पधिकरण कहा जाता था जो इलियड है। और तो अब इसमें क्या पूछा गया है, इसमें पूछा गया ओडिसी, जो ओडिसी है उसे क्या कहा जाता है। क्वेश्चन 22 में पूछा गया तमिल जो काव्य है उसका जो ओडिसी है उसे कहा जाता है। तो option A Tolkappiyam, option B Kural, option C Silappatikaram. Silappatikaram किसे कहा जाता है, जो तमिल काव्य का इलियड है। और जो ऑप्शन डी है हमारा मणि मेकलई। तो जो ओडिसी होगा वो क्या है, मणि मेकलई। मणि मेकलई क्या होगा हमारा, मणि मेकलई है ओडिसी। जो तमिल काव्य का ओडिसी है वो तो है मणि मेकलई, और जो इलियड है तमिल काव्य का वो है शिल्प पा, <clears throat> शिल्पाधिक्रम, शिल्प पादि पदीकराम, शिल्प पादिक्रम। तो क्वेश्चन जो 22 है इसका जो राइट आंसर है क्वेश्चन 22 का ऑप्शन डी मणि मेकलई इसका राइट आंसर होगा, जो तमिल काव्य का ओडिसी कहा जाता है मणि मेकलई। चलिए क्वेश्चन 22 का ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 23।
अब हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन 23। क्वेश्चन 23 में क्या दिया गया? पुहर कावेरी पट्टनम की स्थापना किसने की? क्वेश्चन 23 में पूछा गया जो पुहर है, पुहर, पुहर कावेरी पट्टनम की स्थापना पूछी गई है कि किसने की। तो बताइए जो पुहर कावेरी पट्टनम है उसकी जो स्थापना थी वो किसने की थी? स्थापना पूछी गई है किसकी? कावेरी पट्टनम या पुहर की जो स्थापना थी वो किसने की? Option A Karikala, option B Senguttuvan, option C Nedunchezhiyan, option D इनमें से कोई नहीं। तो बताइए जो पुहर कावेरी पट्टनम थी जो उसकी स्थापना है वो किसने की थी, ये पूछा गया है। तो किसने की थी? जो स्थापना थी वो कारिकाल ने की थी। किसने स्थापना की थी? कारिकाल ने स्थापना की थी। किसकी? जो कारिकाल था उसने स्थापना किसकी थी? पुहर या कावेरी पट्टनम की स्थापना की थी। किसने? कारिकाल ने स्थापना की थी। पुहर या कावेरी पट्टनम की जो स्थापना थी वो कारिकाल ने की थी। तो क्वेश्चन 23 का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन 23 का ऑप्शन ए क्या हमारा राइट आंसर है? क्वेश्चन 23 का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा। कारिकाल क्या इसकी राइट आंसर है। कारिकाल ने स्थापना किसकी की थी? पुहर और कावेरी पट्टनम की जो स्थापना हुई है वो कारिकाल के द्वारा की गई है। कारिकाल ने इनकी स्थापना की थी। तो क्वेश्चन 23 का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन क्या है हमारा? क्वेश्चन 24 दिया गया है। क्वेश्चन 24 में पूछा गया सुमेलित करे। क्या करना है इसमें? हमें सुमेलित करना है। सुमेलित करे तो सुमेलित में क्या है? सूची फर्स्ट और सूची सेकंड हमें दी गई है। तो सूची जो फर्स्ट है इसमें जो राज्य दिया गया और सूची सेकंड में प्रख्यात शासक, जो प्रख्यात जो शासक है वो दिया गया, राज्य और शासक हमें दिए गए हैं। चलिए ए जो चेर है, चेर का जो शासक था, प्रख्यात जो शासक था वो कौन था? सेन गुट्टुवन। और जो चोल है इसका जो शासक था कारिकाल, और पांड्या का नेंडू जेलियन, नेंडू जेलियन। तो इसका जो आंसर बनेगा 1 2 3, 1 2 3। देखते हैं कौन से ऑप्शन में हमें दिया गया है। क्वेश्चन 24 का ऑप्शन ए में हमें 1 2 3 मिल गया, तो यही क्या है हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन 24 का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा। क्वेश्चन 24 का ऑप्शन ए क्या हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। तो क्वेश्चन जो ट्वेंटी फाइव है इसमें दिया गया मुजरिस, मुजरिस किस राज्य का प्रमुख बंदरगाह था? क्वेश्चन पच्चीस में क्या पूछा गया है? क्वेश्चन जो ट्वेंटी फाइव है इसमें पूछा गया है मुजरिस, कौन सा जो मुजरिस है वो किस राज्य का प्रमुख बंदरगाह था? तो बताइए जो मुजरिस है, मुजरिस जो बंदरगाह है वो कौन सा राज्य पूछा गया है कि जिस राज्य का वो क्या था, प्रमुख एक बंदरगाह था। कौन सा बंदरगाह? मुजरिस जो बंदरगाह है, मुजरिस, मुजरिस पूछा गया है कि वो कौन से राज्य का प्रमुख बंदरगाह था। तो राज्य का हमें नाम बताना है। Option A Chera, option B Chola, option C Pandya, option D Kadamba. तो कौन से राज्य का जो बंदरगाह था वो मुजरिस था राज्य है इसमें पूछा गया है। तो जो राज्य था वो चेर राज्य था। चेर, जो चेर राज्य है उसका जो प्रमुख बंदरगाह था वो क्या था? मुजरिस जो बंदरगाह है वो चेर राज्य का प्रमुख बंदरगाह था। मुजरिस, मुजरिस क्या है? मुजरिस जो है वो चेर राज्य का प्रमुख बंदरगाह था। मुजरिस चेर राज्य का, किस राज्य का? जो चेर राज्य है उसका जो प्रमुख बंदरगाह था वो क्या था? मुजरिस जो बंदरगाह है वो चेर राज्य का प्रमुख बंदरगाह था। तो क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स हमारा दिया गया है। क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स आ चुका है। अब हमारा क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स में क्या दिया गया? किसके संबंध में यह कहावत है, जितनी जमीन में एक हाथी लेट सकता है उतनी जमीन सात आदमियों का पेट भर सकता है। क्वेश्चन जो ट्वेंटी सिक्स है इसमें पूछा गया है किसके, किसके संबंध में यह कहावत है, जितनी जमीन में एक हाथी लेट सकता है उतनी जमीन सात आदमियों का पेट भर सकता है। तो बताइए किसके संबंध में यह कहावत है, किसके, किससे रिलेट करती है जो ये कहावत है? क्या जो जितनी जमीन में, जो जमीन है कितनी, जिस एक हाथी जितनी ज़मीन पर लेटता है उतनी जो ज़मीन होती है उसके उतनी ज़मीन में सात आदमियों का क्या जो पेट होता है वो भर सकता है। तो जो सात आदमियों का पेट भर सकता है, कितनी जो जगह है वो जो हाथी जितनी जगह में हाथी लेटता है उतनी जगह में अगर उतनी जगह में कितने आदमियों का पेट भर सकता है, सात आदमियों का पेट भर सकता है। तो यह कहावत किससे संबंध रखती है या किसके संबंध में यह कहावत कही गई है? तो ऑप्शन है हमारा कावेरी डेल्टा, Option A Kaveri delta, option B Tungabhadra के तटवर्ती क्षेत्र, option C Raichur Doab, option D इनमें से कोई नहीं। तो जो क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन में पूछा गया था कि जितनी जगह में एक हाथी लेटता है, जितनी ज़मीन पर एक हाथी लेटता है उतनी जो ज़मीन होती है उसमें तो सात आदमियों का पेट भर सकता है। कितने जो सात आदमी होते हैं उनका पेट भर सकता है। तो ये जो कहावत है ये किसके संबंध में कही गई है, ये आपसे पूछा गया है कि जो कहावत है वो किसके संबंध में कही गई है। तो ये किसके संबंध में कही है? कावेरी डेल्टा के संबंध में ये कहावत कही गई है कि कावेरी डेल्टा के संबंध में क्या, कावेरी डेल्टा के संबंध में एक कहावत है कि जितनी ज़मीन पर एक हाथी लेटता है उतनी ज़मीन के, उतनी जो ज़मीन होती है उतनी ज़मीन पर क्या, जो उतनी ज़मीन जो होती है उस पर जो है सात आदमियों का पेट भर सकता है, उतनी ज़मीन सात आदमियों का पेट भर सकती है। तो जो क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन है हमारा राइट आंसर है कावेरी डेल्टा, क्या इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। क्वेश्चन है अब हमारा ट्वेंटी सेवन। क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन में दिया गया है प्लिनी के ग्रंथ एवं अज्ञातनामा लेखक के ग्रंथ पेरिपल्स के अनुसार मोती के सिप पांड्य देश के किस क्षेत्र से निकलते थे? क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन में पूछा गया है प्लिनी के प्लिनी के ग्रंथ एवं अज्ञातनामा लेखक के ग्रंथ पेरिपल्स के अनुसार मोती के सिप पांड्या देश के किस क्षेत्र से निकलते थे? क्वेश्चन जो ट्वेंटी सेवन में पूछा गया है प्लिनी के जो ग्रंथ है, प्लिनी के ग्रंथ एवं अज्ञातनामा जो लेखक के ग्रंथ है कौन, पेरिपल्स के अनुसार मोती के सिप पांड्य देश के किस क्षेत्र से निकलते थे? ऑप्शन ए हमारा Madurai, option A Madurai, option B Kapatapuram, option C Colachel, option D इनमें से कोई नहीं। तो जो क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी सेवन, इसका जो राइट आंसर होगा कोलचे। कौन से क्षेत्र से निकलते थे? कोलचे जो क्षेत्र है उससे निकलते थे। तो क्वेश्चन जो ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन सी कोलचे इसका राइट आंसर होगा। कोलचे क्या इसका राइट आंसर है।
कोलचे क्या है इसका राइट आंसर है। कौन से क्षेत्र से निकलते थे? कोलचे का जो क्षेत्र है कोलचे क्षेत्र से निकलते थे। तो क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन सी हमारा राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर पूछ पर चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Question number twenty eight. Next question क्या दिया गया है? अगला जो क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। चलिए क्वेश्चन ट्वेंटी एट में क्या दिया है? गाय या अन्य वस्तुओं के लिए लड़ते लड़ते मरने वाले वीरों के सम्मान में खड़े किए जाने वाले वीर प्रस्तर को कहा जाता है। क्वेश्चन जो ट्वेंटी एट में पूछा गया, गाय या अन्य वस्तुओं के लिए लड़ते लड़ते मरने वाले वीरों के सम्मान में खड़े किए जाने वाले वीर पर स्तर को कहा जाता था। तो बताइए जो गाय को क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि गाय है या जो अन्य वस्तुओं के लिए, जो गाय या फिर अन्य जो वस्तु होती है उनके, उनके लिए क्या लड़ते लड़ते जो मरने वाले वीर थे, जो उनके लिए मरे, मतलब लड़ते लड़ते क्या हुए, मर गए, मरने वाले जो वीर थे उनके जो सम्मान में उनका जो सम्मान किया जाता है, उनके सम्मान में खड़े किए जाने वाले जो वीर परिस्तर को पूछा गया है कि क्या कहा जाता है। तो वीर परिस्तर को कहा जाता है ऑप्शन ए वीरकुल नाडुकुल, वीरकल नाडुकुल, ऑप्शन बी को, ऑप्शन सी उलगु, ऑप्शन डी कड़मई। ऑप्शन डी क्या है हमारा? कड़मई। तो जो क्वेश्चन ट्वेंटी एट है, क्वेश्चन ट्वेंटी एट है, इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन ट्वेंटी एट का जो राइट आंसर है, क्वेश्चन ट्वेंटी एट का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए वीर कल नाडुकुल, इसका राइट आंसर है वीर कल नाडुकुल, इसका राइट आंसर होगा क्वेश्चन ट्वेंटी एट का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। वीर कलनाडुकुल इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन ट्वेंटी एट का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा। क्वेश्चन ट्वेंटी एट का ऑप्शन ए क्या है इसका राइट आंसर है। वीर कलनाडुकुल क्या इसका राइट आंसर है। तो क्वेश्चन जो ट्वेंटी एट है इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number twenty nine. Question twenty nine हमारा दिया गया है। क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन में क्या दिया गया है? प्राचीनतम तमिल, प्राचीनतम तमिल देवता मुरुगन किस वैदिक देवता के सदृश है? क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन में पूछा गया प्राचीनतम तमिल देवता मुरुगन किस वैदिक देवता के सदृश है? तो बताइए, जो क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन है इसमें हमसे पूछा गया है जो प्राचीनतम जो तमिल थे, प्राचीनतम जो तमिल देवता है मुरुगन किस वैदिक देवता के सदृश है? तो बताइए, जो प्राचीनतम के जो क्या थे तमिल देवता थे, कौन से तमिल देवता जो मुरुगन है वो कौन से वैदिक देवता के सदृश पूछा गया है। चलिए ऑप्शन ए है हमारा Brahma, option B Vishnu, option C Mahesh, option D Skanda Kartikeya. Skanda Kartikeya. तो क्वेश्चन जो ट्वेंटी नाइन है इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी स्कंद कार्तिकेय, इसका राइट आंसर होगा स्कंद कार्तिकेय क्या है इसका राइट आंसर है। तो क्वेश्चन जो ट्वेंटी नाइन है इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी स्कंद कार्तिकेय, इसका राइट आंसर होगा स्कंद कार्तिकेय क्या है इसका राइट आंसर है। तो क्वेश्चन जो ट्वेंटी नाइन है इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी, ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन बचता है हमारा आज की MARATHON क्लास का, ये लास्ट क्वेश्चन होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर क्या है, कितना है ये क्वेश्चन नंबर अब हमारा थर्टी, थर्टी क्वेश्चन है जो कि आज की MARATHON क्लास का लास्ट क्वेश्चन है हमारा। क्वेश्चन थर्टी में पूछा गया है संगमकालीन साहित्य में कौन को, कौन को एवं मनन किसके लिए प्रयुक्त होते थे? तो बताइए जो संगमकालीन कौन सा संगमकालीन साहित्य में कौन को एवं, कौन को एवं मनन किसके लिए प्रयुक्त होते थे? तो बताइए कौन को एवं जो मनन है वो किसके लिए प्रयुक्त होते थे? कौन से जो संगमकालीन जो साहित्य था उसमें पूछा गया है, पूछा गया है। तो ऑप्शन ए है हमारा प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी राजस्व मंत्री, ऑप्शन सी सेनाधिकारी, ऑप्शन डी राजा। तो किसके लिए प्रयुक्त होते थे? तो जो क्वेश्चन थर्टी है इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी राजा के लिए। तो राजा के लिए क्या प्रयुक्त होते थे? राजा के लिए जो कौन को एवं मनन के जो ये है कौन को एवं जो मनन है ये किसके लिए प्रयुक्त होते थे? ये राजा के लिए प्रयुक्त होते थे। संगमकालीन साहित्य में, संगमकालीन साहित्य में प्रयुक्त ये राजा के लिए होते थे। तो क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन डी राजा इसका राइट आंसर होगा। राजा क्या है हमारा राइट आंसर है। तो क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन डी राजा इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर है। ये हमारे आज की MARATHON क्लास का लास्ट क्वेश्चन था। आपको क्लासेज अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे YouTube चैनल pariksha sahpathi को सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.